राष्ट्रीय लोकतांत्रिक मोर्चे और भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी के तौर पर द्रौपदी मुर्मू के नाम की राष्ट्रपति पद के लिए घोषणा होने के साथ ही ये लगभग तय हो गया है कि अगली राष्ट्रपति देश की पहली आदिवासी महिला होंगी और दूसरी महिला होंगी। प्रतिभा पाटिल पहली महिला थी और दूसरी महिला आप होंगी। आप ये कह सकते हैं कि आप जब चुनाव होना बाकी है और चुनाव की अभी तो तैयारियां शुरू हो रही हैं, तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि साहब द्रौपदी मुर्मू ही जो है वो राष्ट्रपति होंगी? तो इसके बहुत साफ समीकरण है। भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए के पास जो गणित है वोटों का, वो अड़तालीस दशमलव अड़तालीस पॉइंट सिक्स सेवन के आसपास है और उसमें अगर इनमें से किसी एक दल के भी वोट जुड़ जाते हैं, इनमें से मतलब बीजू जनता दल, वाई एस आर और नीतीश कुमार के वोट भी जुड़ जाते हैं, नीतीश कुमार यानी कि जे डी यू के जुड़ जाते हैं, तो वो आसानी से वो जीत जाएंगी। अब जैसे ही मुर्मू के नाम की घोषणा की गई, बीजू जनता दल, जिनके बारे में पहले भी माना जा रहा था कि वो एन डी ए के प्रत्याशी को समर्थन करेंगे, उन्होंने बहुत साफ घोषणा कर दी कि मुझे खुशी है कि प्रधानमंत्री ने मुझे इससे इस बारे में बात की और मैंने इसके नाम पर सहमति जताई। आपको याद होगा और आपको पता ही होगा कि मुर्मू जो हैं उड़ीसा मूल की हैं, संथाल इलाके से आती हैं, पढ़ी लिखी हैं, ऐसा नहीं है कि, और अपने ज़माने में शिक्षक रह चुकी हैं, दो बार विधायक रह चुकी हैं, नवीन पटनायक के साथ मंत्री भी रह चुकी हैं विभिन्न पदों पर। लेकिन और उससे बड़ी बात, बाद में राज्यपाल भी बनाई गई, जो दो हज़ार इक्कीस तक झारखंड की राज्यपाल रही। तो बहुत ही इनकी व्यवहार कुशलता और इनके बारे में जो चर्चाएं हैं वो बिल्कुल उनको बहुत एक बड़े ओहदे की तरफ ले जाने के लिए काफ़ी साबित हुई और इसीलिए एन डी ए ने प्रत्याशित था लगभग एक ऐसे नाम की घोषणा करना जो जिस जो जीतने में आसानी हो और जो एक भारतीय जनता पार्टी की छवि को नया रूप दे सके। आप भारतीय जनता पार्टी की छवि को नया रूप, आप सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी या नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है और जो प्रधानमंत्री हैं, वो हमेशा नाम को लेकर के चौंकाते रहे हैं। मुर्मू का नाम दो हज़ार सत्रह में भी आया था, जब कोविंद का नाम सामने आया था तो रामनाथ कोविंद के साथ साथ मुर्मू का नाम भी चला था, लेकिन उस समय रामनाथ कोविंद बाजी मार ले गए थे, बिहार के राज्यपाल थे और नीतीश कुमार ने उनको समर्थन देने में कोई हिचक नहीं दिखाई थी, जबकि नीतीश कुमार उस समय महागठबंधन के थे और उन्होंने राज्यपाल की जो क्योंकि उनके साथ के थे वहां पर थे, तो उन्होंने कोई हिचक नहीं दिखाई और वो फिर वो आसानी से उनकी जीत हो गई थी। मुर्मू उसके बाद उसी के साथ मतलब राज्यपाल उस समय बन चुकी थी झारखंड की और उनका नाम भी चला था, वो उस समय नहीं हो पाई, लेकिन अब चौसठ वर्षीय मुर्मू के राष्ट्रपति बनने का रास्ता साफ हो चुका है और लगभग ये तय माना जा रहा है कि उनका ही चयन होगा, उनका ही मनोनयन होगा या उनको ही निर्वाचित घोषित किया जाएगा। आखिर मुर्मू के साथ ऐसा क्या है जो भारतीय जनता पार्टी उनको आगे लेकर के आई? तो बहुत सीधी सी बात है, मुर्मू के साथ वो सब चीजें हैं जो भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करती है। पहली आदिवासी महिला होंगी, जैसा कि मैंने पहले बताया था, और भारतीय जनता पार्टी अपना जिस तरीके से आधार बढ़ा रही है उसमें उसको एक बात कहने के लिए भी जरूरी होगा कि हमारा हम कितना एस सी एस टी का भी ध्यान रखते हैं। आपको याद होगा कि भारतीय जनता पार्टी जिसके बारे में कहा जाता है कि वो तो शुरू में जब कहा जाता था तीस साल पहले कि वो बनियों और लालाओं और सवर्णों की पार्टी है, धीरे धीरे उसने पैठ शुरू की पिछड़े वर्गों में और कुछ एक अग, अगली जाति के पिछड़े, मतलब जो उसे अगले क्रम में है, उनको छोड़ करके उनमें उन्होंने बहुत बड़ा बेस बनाना शुरू किया। बिहार में बनाया, उत्तर प्रदेश में बनाया और अन्य राज्यों में धीरे धीरे उनका एक आधार अपना बढ़ाती गई, एक आ, सोची समझी रणनीति के तहत बनाती गई। संघ का इसमें बहुत बड़ा हाथ रहा और एक बहुत बड़े स्तर पर काम किया। संघ का नाम आया तो या तो मैं आपको बता दूं, संघ की जितनी भी अनुवांशिक संगठन है वो सब काम जो है आदिवासी इलाकों में पहले काफी दिनों से, कई वर्षों से, बल्कि कई दशकों से काम करते रहे हैं और उसका लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिला और भारतीय जनता पार्टी को सीटों में भी बढ़ोतरी हुई। लेकिन एक परसेप्शन के तौर पर, देश और विदेश में परसेप्शन के तौर पर कि उन्होंने एक बहुत ही पिछड़ी महिला को, बहुत ही जो जो हमारे यहाँ जाती है शेड्यूल ट्राइब मानी जाती है, आदिवासी मानी जाती है, उनको भी एक देश के सर्वोच्च पद पर लाने की कोशिश की, लाया लाने की प्रक्रिया शुरू कर दी और इस तरीके से मुर्मू उस पद पर जाने को लगभग तैयार बैठी हुई है। मुर्मू के आने से भारतीय जनता पार्टी को जो फायदा होगा वो ये है कि देश में आदिवासी सीटें जो हैं सैंतालीस है, सैंतालीस है, चार पाँच सौ तैंतालीस में से, यानी कि लगभग आप मान सकते हैं नौ आठ नौ परसेंट सीटें आदिवासी क्षेत्रों की हैं और भारतीय जनता पार्टी को इससे एक सीधा फायदा मिलने की पूरी की पूरी संभावनाएं हैं। और लगभग साठ सीटों पर आदिवासी समूह का एक प्रभाव देश में है। मैं लोकसभा की सीटों की बात कर रहा हूं, यानी कि बीस फीसदी लगभग सीटों पर आदिवासी समाज के लोग जो हैं वो प्रभावी होते हैं और ये उनके लिए निश्चित रूप से गर्व का क्षण होगा, एक उनके लिए प्रतिष्ठा का होगा, अस्मिता का क्षण होगा, जिसमें वो एक अपनी नेत्री को चुन सकेंगे। आप देश के लिए सोच सकते हैं, लेकिन विदेश के लिए भी अगर आप सोचें तो विदेशों में भी एक बड़ा मैसेज देने की तैयारी है कि हम एक कितने इतना बड़ा काम कर रहे हैं कि विदेशों में भी एक किस वर्ग के, सबसे पिछड़े वर्ग के लोगों को देश आगे ला रहा है और उनका चयन निश्चित रूप से आ, बहुत प्रभावी माना जाएगा। ये बात दूसरी, जब पहली बार प्रतिभा ताई पाटिल को चुना गया था तो उनको लेकर के बाद में कुछ आ, कुछ उन उस पद के अनुरूप नहीं खबरें आई जो उनके जाने के समय हुआ और वो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण भी रहा। लेकिन अब दूसरी महिला के तौर पर द्रौपदी मुर्मू का चयन लगभग पक्का हो गया है और भारतीय जनता पार्टी ने बहुत सोची समझी रणनीति के तहत उनको आगे किया। ये बात दूसरी है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी जो नाम चौंकाने वाली बात कर रही थी उतना नहीं चौंका पाई। क्यों? क्योंकि वैसे बहुत सारे लोग आ, कई नाम ले रहे थे, जिसमें केरल के राज्यपाल खान साहब, आरिफ मोहम्मद खान साहब भी थे और अपने उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू भी थे और भी नाम थे, लेकिन उन सब की क्रम को तोड़ते हुए मुर्मू का नाम आया। और मुर्मू क्योंकि पिछली बार भी उनका नाम आया था, इस बार भी जो पांच छह ऊपर के नाम चल रहे थे उसमें मुर्मू का नाम था। वैसे कल जब भारतीय जनता पार्टी की बैठक हुई थी तो उसमें बीस संभावित नामों पर चर्चा हुई, ये बताया गया, मैं विद इन कोट बता रहा हूं, बताया गया। मुझे नहीं लगता कि इस पर बहुत सारी चर्चाएं हुई होंगी, क्योंकि चर्चा होने का मतलब दूसरा होता है और जब एक नाम पर, जब प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में वहां पर प्रधानमंत्री और पार्टी अध्यक्ष जे पी नड्डा के साथ में जो बैठक हुई और बहुत वरिष्ठ नेताओं के साथ में, तो उसमें लगभग ये तय हो गया, बहुत जल्दी वो खत्म भी हो गई और मुर्मू के नाम पर एकमत हो गया। इसके पहले भारतीय जनता पार्टी में में राजनाथ सिंह और अन्य नेताओं को, जिसमें जे पी नड्डा भी शामिल थे, अपने सहयोगी दलों को इस मामले में सहमति करने के लिए, बातचीत करने के लिए प्रक्रिया शुरू की गई थी और वो प्रक्रिया भी दो तीन दिन में खत्म हो गई और एक सहमति के तौर पर नाम आया था। अब सवाल ये है कि क्या मुर्मू आ, का जब चयन हो रहा है तो जो तीन राज्य जहां से सबसे ज्यादा आदिवासी क्षेत्र प्रभावित क्षेत्र हैं, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बल्कि चार कहना चाहिए, और बिहार, इनमें इनके नेता, इनके जो विभिन्न दलों के नेता, एन डी ए ही नहीं दूसरे दलों के विपक्ष के भी नेता को लेकर के मुर्मू का क्या ख्याल होगा, क्या बात होगी। नवीन पटनायक को जैसा मैं बता पहले बता चुका हूं, एन डी ए के पार्ट नहीं है लेकिन बाहर से समर्थन करते रहे हैं और वो कल उन्होंने देर रात में सबसे पहले वो आगे आए और उन्होंने के मुर्मू के नाम की घोषणा कर दी। अब बहुत सारा दबाव झारखंड मुक्ति मोर्चा के हेमंत सोरेन पर है, जो खुद उसी समाज से आते हैं, कि वो क्या करेंगे, क्या वो कैसी स्थिति में रहेंगे। मैं आपको ये भी बता दूं कि एन डी ए ने के अलावा जो विपक्ष था, संयुक्त विपक्ष के तौर पर बहुत सारी कोशिशें अपना दावेदार पेश करने की हुई। उसकी शुरुआत ही कुछ ऐसी गड़बड़ हुई जिसमें एक बिखरा हुआ विपक्ष नजर आया और जब अधिसूचना जारी हुई राष्ट्रपति चुनाव की तो उसी के तत्काल बाद ममता बनर्जी जो टी एम सी की नेत्री हैं, उन्होंने आते ही घोषणा कर दी कि साहब पंद्रह तारीख को हमने दिल्ली में बैठक बुलाई। के सी आर इस पर इस पर खफा हुए और चंद्रशेखर राव की बात कर रहा हूं मैं, और फिर उसके बाद आ, उनको भी, क्योंकि वो अलग तैयारी में थे और अपने आप को राष्ट्रीय पटल पे लाने की कोशिश में पूरे तरीके से लगे हुए हैं, वो उनको एक बाजी उनसे ममता बनर्जी ने छीन ली और वो जो कर प्रक्रिया करते हुए दिखाई दे सकते तो वो नहीं दिखे। वामपंथी नेताओं ने भी, सीताराम येचुरी ने तो बाकायदा विज्ञप्ति जारी करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि हम हम भी बैठक उस दिन करने वाले थे, लेकिन ये बात बिना बात किए हुए रख ली। लेकिन वो बात दूसरी की सीताराम येचुरी बाद में ममता बनर्जी की बैठक में उनकी तरफ से वहां पर लोग भी शामिल हुए। कांग्रेस जरूर बिल्कुल अलग थलग रही और क्योंकि राहुल जब ये अधिसूचना हुई और उसके बाद में जब ये प्रक्रिया शुरू हुई तो राहुल गांधी ई डी के फेर में पड़े हुए हैं, वहां पर फंसे रहे, प्रियंका गांधी भी उन्हीं के साथ रही, तो फैसले लेने वाले बहुत कम लोग थे। वो ममता बनर्जी की बैठक में खड़गे, मल्लिकार्जुन खड़गे विपक्ष के नेता वहां गए थे और वो उन्होंने अपनी अपनी सहमति जताई। और उसके बाद में कल जब जयराम रमेश ने उनके नाम के समर्थन की घोषणा, यशवंत सिन्हा के नाम की घोषणा की, लेकिन यशवंत सिन्हा का नाम एक एक मत के रूप में नाम नहीं सामने आया। ये एक बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण बात रही। क्यों? क्योंकि पहली बैठक में ममता बनर्जी जब बैठक से बाहर निकल के आई तो उन्होंने कहा कि पवार साहब को हम चाहते हैं बनाए, लेकिन पवार साहब ने मना कर दिया। उसके बाद दूसरे दिन फारूक अब्दुल्ला का नाम आया और फारूक अब्दुल्ला ने भी किनारा कर लिया एक दिन के बाद कि नहीं साहब, ना बाबा ना, मुझे तो कुछ नहीं करना, यही उनके शब्द थे। और उसके बाद में नाम आया गोपाल गांधी का, जो पश्चिम बंगाल के राज्यपाल रह चुके हैं, महात्मा गांधी के पुत्र हैं, और उनको लेकर के जब बात आई तो उन्होंने भी दो तीन दिन बाद उन्होंने कहा कि परिस्थिति हालात, पहले तो उन्होंने कहा कि पहले नाम के बारे में चलिए पहले तय हो जाने दीजिए, स्थितियां साफ होने दीजिए, लेकिन जब उनका नाम आया तो उन्होंने बाद में उसे साफ कर दिया। और मजबूरी में परसों जब यशवंत सिन्हा का नाम सामने बैठक में आया गया तो फिर परसों बातचीत हुई, फिर कल एक औपचारिक बैठक हुई और यशवंत सिन्हा का जब नाम आया तो चौथे औपचारिक प्रत्याशी के तौर पर उनका नाम आया। यशवंत सिन्हा जो अभी तक काफी लंबे समय तक पहले जनता पार्टी में रहे और फिर उसके बाद भारतीय जनता पार्टी में रहे, दो हज़ार चार तक केंद्रीय पदों पर रहे, मंत्री रहे और फिर उसके बाद में उनके भाजपा से मोहभंग हो गया। और दो हज़ार बीस के बिहार के लोकसभा राज्यसभा के बिहार के चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में उन्होंने तो अपनी बाकायदा एक गुट बनाया था जो बहुत ज़्यादा चल नहीं पाया और वो अपनी कोशिशों में नाकाम नहीं हो पाया। हम सब जानते हैं क्यों नाकामी उनको लगी। बिहार की जातिगत राजनीति और राजनीति में जो उनको सहयोग मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। यशवंत सिन्हा की काबिलियत के बारे में किसी को शक नहीं होना चाहिए। विदेश मंत्री के तौर पर रह चुके हैं, वित्त मंत्री के तौर पर रह चुके हैं, आई ए एस रह चुके हैं, तो उनकी काबिलियत और, और उन्होंने ईश्वर की कृपा और अपनी हिम्मत से अपनी सेहत को भी इस उम्र में बहुत अच्छा रखा है। चौरासी साल के हैं जरूर, लेकिन वो बहुत ही प्रभावी व्यक्तित्व है। अब जब उनका नाम आया तो पहले उनके नाम को लेकर के जब उन्होंने टी एम सी ज्वाइन की थी दो हज़ार बीस में चुनाव के वक्त में पश्चिम बंगाल में, तो ये माना जा रहा था कि उनको राष्ट्रीय उपाध्यक्ष तो बना दिया गया, लेकिन ये माना जा रहा था कि राज्यसभा से उनको भेजा जाएगा और वो राज्यसभा से नहीं भेजा गया। अब उनके पास में ममता बनर्जी ने जो उनको जिम्मेदारी दी है वो अब ये बड़ा रोच रोचक होगा देखना कि वो किस तरीके से इस चुनाव को लड़ते हैं और आगे ले जाते हैं। ममता यशवंत सिन्हा के नाम के पहले जब इन तीन लोगों ने मना कर दिया तो उससे एक विपक्ष की इमेज बहुत अच्छी नहीं गई और बिखरा बिखरा विपक्ष नजर आने लगा। कल की बैठक में भी आप ये सोचिए, जो विपक्ष की बैठक हुई थी उसमें पांच प्रमुख दल गायब रहे, नदारद रहे। और विपक्ष के दल में इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उसमें के सी आर नहीं आए, के सी आर की पार्टी नहीं आई, जगन मोहन रेड्डी की पार्टी नहीं आई, आम आदमी पार्टी नहीं आई, शिवसेना नहीं आई, और उस वजह से सब बिखरा बिखरा सा नजर आने लगा और ये माना जाने लगा कि हाँ अब तो बहुत आसान जीत होगी जो भी एन डी ए का प्रत्याशी होगा। यशवंत सिन्हा पहले का नाम पहले घोषित किया गया और उसके बाद जाकर के मुर्मू का नाम सामने आया। अब ऐसी स्थिति में ये बहुत खराब मैसेज देने वाला हुआ कि विपक्ष जो एकता की बात कर रहा था वो एकता कहीं नहीं दिखी। विपक्ष की एकता के और वो भी इसलिए नहीं दिखी क्योंकि हर बड़ा नेता, जो चाहे वो के सी आर हो, चाहे वो ममता बनर्जी हो, चाहे वो ममता बनर्जी हो, उन दोनों ने अपनी होड़ के चक्कर में वो नाम लिया है। और तो और आम आदमी पार्टी जो ममता बनर्जी के साथ काफी साथ रहती थी, उसने भी साफ कह दिया कि ऐसी स्थिति में हम कुछ भी नहीं कहना चाहेंगे जब तक स्थितियां साफ ना हो। अब देखना बड़ा रोचक होगा कि मुर्मू के नाम पर क्या जो आदिवासी प्रभावी क्षेत्र हैं वहां के दल, चाहे वो झारखंड मुक्ति मोर्चा हो, चाहे वो नीतीश कुमार की पार्टी हो, चाहे वो बीजू पटनायक ने तो अपने आप को घोषित कर ही दिया है, या झारखंड की अन्य पार्टियां हों, तो वो मुर्मू को किस तरीके से स्वीकार करती हैं, किस तरीके से आगे ले जा सकती हैं। और यही उनका आगे ले जाना जो है वो विपक्ष को और आ, को की मुश्किलों को बढ़ाएगा और तय है उससे फायदा जो है एन डी ए को होगा। ये बार बार विपक्ष की एकता को लेकर के जो दो हज़ार चौबीस में जब आप सपना देख रहे हो कि हम सरकार बनाएंगे और आगे जाएंगे, नरेंद्र मोदी को हटाएंगे, तो ऐसे में ऐसी स्थिति में आ, जो ये प्रक्रिया हुई है उससे विपक्ष के लिए कोई बहुत अच्छे संकेत नहीं जाते हैं। हाँ, आने वाले दिनों में इस इस, इस जो जो इसका नित्य नतीजा होगा इस चुनाव का, उससे कितनी सीख लेता है विपक्ष, ये भी देखने वाला होगा। लेकिन ये जरूर देखना होगा कि आखिर विपक्ष जो है वो क्यों नहीं सीख लेता एकता की, एकता के मामले में क्यों पिछड़ा रह जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।